Hi everyone, this is Faisal Nadeem from Knowledge Topper और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं जनाब data information and knowledge के बारे में। बहुत ही इजी टॉपिक है और हमेशा की तरह रियल लाइफ एग्जांपल के थ्रू आपको मैं समझाऊंगा। आ, मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए you know ये examples जो है वो क्रिएट करके रखी हैं, ये आप देख सकते हैं। और मेरे तमाम लेक्चर्स में आपको you know example का मैं यूज़ करता हूँ बेसिकली, ताकि you know आपका कॉन्सेप्ट जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंटली क्लियर हो, ठीक है ना। मेक श्योर करेगा कोई भी पार्ट स्किप नहीं करेगा और फुल फोकस के साथ आपने इस वीडियो को देखना है। आ, आपका कॉन्सेप्ट हंड्रेड परसेंट क्लियर होगा इस वीडियो को देखने के बाद। आ, तो आइए चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इन सब के डिफरेंस को मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊंगा, ठीक है जी। कभी भी आप जो है वो ये चीज़ नहीं भूल पाएंगे, इसकी एग्जाम्पल मैं आपको इस तरीके से समझाऊंगा। लेकिन एग्जाम्पल पर जाने से पहले मैंने आपको ये बताना है कि data क्या होता है, information क्या होती है और knowledge क्या होता है, ठीक है जी। तो हम स्टार्ट कर रहे हैं data से। तो यहाँ लिखा है कि data are plain raw facts, it can be anything like name of a person और अ प्लेस और अ नंबर एक्सेट्रा। Data क्या है? Data बेसिकली एक रॉ फैक्ट है। रॉ फैक्ट मतलब आप कह सकते हैं कि कोई भी नंबर कह सकते हैं आप, कोई भी नाम कह सकते हैं आप, या कोई भी अल्फ़ाबेट कह सकते हैं आप, ठीक है जी, आ, कोई भी सिंबल कह सकते हैं आप। तो data जो है वो एक तरीके से यूजलेस चीज़ है अनटिल एंड अनलेस के वो information में ट्रांसफ़र हो जाए, ठीक है। इसकी एग्जांपल अगर मैं आपको बताऊं, अगर रियलिटी में आप बात करें कि हम कोई भी खाना वगैरह पक-, पकाते हैं तो खाना वगैरह पकाने के अंदर हम बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स इस्तेमाल करते हैं। वो इंग्रेडिएंट्स अगर हम उसको खाने पकाने में इस्तेमाल ना करें, सही है, या उसको किसी चीज़ को बनाने में इस्तेमाल ना करें तो वो यूज़लेस है, मतलब किसी काम के नहीं है वो, अगर हम उसको, उसको किसी इस्तेमाल में नहीं ले रहे तो। तो data जो है वो बेसिकली एक रॉ फैक्ट से आप कह सकते हैं, एक रॉ मटेरियल है जो कि आगे फर्दर प्रोसेस होगा तो उसका जो है वो असल मतलब जो है वो ज़ाहिर होगा, यानी information के अंदर अगर वो कन्वर्ट होगा, प्रोसेस होगा, तो ही उसकी अहमियत जो है वो नज़र आएगी। अब information की बात करते हैं, information जो है वो data है, यानी कि जो data था उसको अगर आपने प्रोसेस किया तो, तो वो आपकी जो है वो information बन गई। अब इसके अंदर बात ये आती है कि भाई कॉन्क्रीट चीज़ जो होती है जो कि आपको रिक्वायर्ड है, data कितनी दफ़ा प्रोसेस करना है, कितनी दफ़ा प्रोसेस नहीं करना है, ये आपके ऊपर है, ये आपकी रिक्वायरमेंट के ऊपर है कि आपको किस तरह का data चाहिए। आया कि आपको, अ, ज़्यादा प्रोसेस हुआ data चाहिए, क्योंकि data भी एक दफ़ा प्रोसेस नहीं होता है, data को भी कई तरीके से प्रोसेस किया जाता है according to your requirement, according to your need. तो information is data that has been processed in such a way as to be meaningful to the person who receives it. It is anything that is communicated. मैंने अभी आपको बताया कि रिक्वायरमेंट क्या है, यानी कि उसका मायने आपके, आपके लिए क्या रखना है। आपने उसको उतनी दफ़ा प्रोसेस करना है, आपने data को उतनी दफ़ा प्रोसेस करना है जब तक कि वो आपका, अ, जो आपको चीज़ चाहिए वो सही तरीके से सामने नहीं आ जाए, यानी मीनिंगफुल। मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊंगा तो आपको बिल्कुल सही तरीके से समझ में आ जाएगा।
तो हमने data पढ़ लिया, हमने information पढ़ लिया, ठीक है जी। knowledge की बात करते हैं। knowledge वो एबिलिटी है इंसान की, the ability of the person recalls और uses information and experience is known as knowledge. सबसे पहले आता है data, data से निकलता है information, information के बाद जो इंसान उस information को रिकॉल करता है, उस information को अपने दिमाग में स्टोर करता है, तो बाद में जो उसका एक्सपीरियंस, information से जो उसका एक्सपीरियंस डेवलप होता है उसको कहा जाता है knowledge, ठीक है जी। ये तीन चीज़ें हमने पढ़ ली। अब मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाने वाला हूँ कि बेसिकली डिफरेंस data information और knowledge में क्या है, ठीक है जी। तो इसको पढ़ते हैं। यहाँ पर आपके सामने एक एग्जाम्पल है एक टाइम टेबल की, ठीक है जी। मैंने एग्जाम्पल ली है। तो आप देखें कि यहाँ पर अगर हम data की बात करें तो आप, मैं आपको बताया data कुछ भी हो सकता है, नंबर हो सकता है, अल्फ़ाबेट हो सकता है, कुछ भी। आप सोचें कि data क्या है, data यहाँ पर लिखा है मंडे लिखा है, ठीक है। अब मंडे का क्या सीन है भाई, मंडे तो पीर को कहते हैं। अब वो बात सही है कि भाई आ, अगर मुझे पता करना है कि what is the meaning of Monday, तो उस पर लिखा हुआ आ जाएगा पीर। तो जब पीर लिखा हुआ आ जाएगा तो वो तो मेरे लिए information में ट्रांसफ़र हो गया। लेकिन अगर मैं बात करूँ यहाँ पे डेट लिखी है, मैं टाइम टेबल के हिसाब से बात कर रहा हूँ आपसे। अगर किसी स्टूडेंट को एक टाइम टेबल दिया जाता है, उसके अंदर खाली उसको डेट लिख दी जाती है, सही है, और उसको नहीं बताया जाता है कि तुम्हारा पेपर कौन सा है, ये खाली एक पेपर बता दिया जाता है ना डेट बताया जाता है, या खाली आपको पेपर बता दिया जाता है और डेट बता दी जाती है, टाइम नहीं बताता, तो वो यूज। अगर खाली आपको ये बता दिया जाए कि आपका जनरल साइंस का पेपर है मंडे को एक, एक तारीख को, ठीक है जी, एक, अब एक अप्रैल टू थाउजेंड नाइनटीन को आपका एक पेपर है, ठीक है जी, तो वो, वो information यूजलेस है एक स्टूडेंट के लिए, क्योंकि उसको पता ही नहीं है कि मेरा पेपर कब है, टाइम ही नहीं लिखा हुआ उसके अंदर। तो ये मैं आपको बताया कि आपको data किस तरीके से प्रोसेस किया जाता है। अब हो सकता है कि अगर आप फर्ज करें, अजम्पशन इसके अंदर बहुत सारी आ जाती है कि आप, आप सोचते हैं कि भाई अगर मेरा पेपर लेट से कि एक टाइम पे फिक्स है, मुझे पता है कि मेरा पेपर जो है ढाई बजे स्टार्ट होगा और साढ़े पाँच बजे तक जो है वो ख़त्म हो जाएगा, तो मुझे ज़रूरत नहीं है टाइम मालूम करने की, क्योंकि टाइम मुझे पहले से मालूम है कि भाई एक टाइम सेट है। लेकिन अगर टाइम चेंज है, टाइम के अंदर डिफरेंशिएट है या डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे पेपर हो रहे हैं, तो उसके लिए टाइम लिखना लाजमी है। तो ये जो जितनी भी चीज़ें हैं, अगर मैं यहाँ खाली जनरल साइंस लिख दूँ या मंडे लिख दूँ, सही है, या डेट, डेट एंड डे और डेट दे दूँ और मैं टाइम ना दूँ, तो वो अगर स्टूडेंट को मैं ये सारी चीज़ें प्रोवाइड नहीं करूँगा तो ये information की तरह कन्वर्ट नहीं होगा इसके अंदर। तो information क्या चीज़ है कि information में सारी चीज़ें पता चलनी है कि हाँ भाई मंडे को जो है वो पेपर है, जनरल साइंस का पेपर है, ढाई बजे से लेकर साढ़े पाँच बजे, ये information कंप्लीट है। जब ये information कंप्लीट है तो data जो है हमारा प्रोसेस हुआ है। अगर मैं खाली लिख दूँ जनरल साइंस तो data एक दफ़ा उसको, उसको फिर दोबारा प्रोसेस करना पड़ेगा। जनरल साइंस का तो information तो कोई बनी नहीं। मैंने आपको बताया कि कंक्रीट information होनी चाहिए जो कि रिक्वायर्ड है, ठीक है जी। जब तक वो information कन्वर्ट नहीं होगी तब तक जो है वो जो data आपका कन्वर्ट नहीं होगा information में, जो आपकी रिक्वायरमेंट है, तब तक वो data जो है वो data ही रहेगा, एज अ रॉ फैक्ट ही रहेगा, वो information में कन्वर्ट नहीं होगा। अगर मैं यहाँ खाली जनरल साइंस छोड़ देता हूँ तो वो कंप्लीट नहीं होगा। जनरल साइंस को मैं दोबारा प्रोसेस करूँगा तो मुझे पता चलेगा कि भाई मंडे को एक तारीख को आ, अप्रैल की एक तारीख को जो है वो 2019 को जो है वो मेरा पेपर है, ठीक है जी। अब ये information ये मेरे लिए यूजलेस है क्योंकि मैंने आपको बताया data is useless until कि आपकी रिक्वायरमेंट पूरी ना हो, तो ये भी यूजलेस है क्योंकि मुझे पता ही नहीं है कि टाइम कब है। तो उसके बाद मैं दोबारा प्रोसेस करूँगा इसको तो मुझे टाइम पता चलेगा। जब टाइम पता चलेगा तो अब information मेरे लिए कंप्लीट है कि भाई जनरल साइंस का पेपर है, मंडे को है, ठीक है जी, टाइम ये है और डेट जो उस पर लिखी है मेंशन है कि एक अप्रैल 2019 को है। अब मैंने आपको समझा दिया इसको कि data क्या है, information क्या है, और अब हम जो है इसको एग्जाम्पल के थ्रू knowledge को समझने की कोशिश करेंगे। साथ में data भी बताऊंगा और knowledge बताऊंगा। नीचे लिखी एग्जाम्पल आपके सामने, अंडरस्टैंड करेंगे with the help of an example. बिल्कुल आसान से एग्जाम्पल आपके सामने है। इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। जैसे यहाँ लिखा है कि 386। अब 386 जो है वो एक data है। data मतलब कि मैंने आपको बताया data यूजलेस थिंग है कि अगर, अगर वो ट्रांसफ़र नहीं हो जाता अ, उसकी information के अंदर तो वो बिल्कुल यूजलेस है। तो 386 बहुत सारी चीज़ें होती है। 386 किसी के घर का नंबर हो सकता है, प्लॉट नंबर हो सकता है किसी का, 386 जो है किसी का रोल नंबर हो सकता है, 386 जो है वो आ, मेरे पास पैसे हो सकते हैं या किसी के पास तीन सौ छियासी रुपये हो सकते हैं। तो 386 के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ये एक यूजलेस data है, इसको information में कन्वर्ट कैसे करें, तो वो उसकी जो चीज़ होती है उसको प्रोसेस करते हैं और जब प्रोसेस करते हैं तो information निकलती है। अब एक स्टूडेंट है लेट से कि उसको पता चलता है भाई 386, वो बोलेगा 386 क्या, 386 एक रॉ फैक्ट एक data है, लेकिन जब उसको बताया जाता है उस data को प्रोसेस करके कि भाई 386 इज़ योर मार्क्स, तो उसको समझ में आता है कि हाँ भाई data जो है प्रोसेस हो गया information के अंदर, information मेरे पास आ गई है कि 386 मेरे मार्क्स आए 400 में से। तो ये चीज़ जो आपको information रिक्वायर्ड होती है वो आपको पता चलता है कि आप अब हो सकता है कि बच्चे को पूछ रहा हो कि भाई 386 मेरे मार्क्स आए हैं टोटल, ठीक है, उसको पता चल जाएगा। कभी कभार ऐसा होता है कि भाई टोटल आ गया 70, अब वो पूछेगा 70 के छः के छः सब्जेक्ट में मेरे 70 आए या 70 एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट में आए 100 आउट ऑफ। तो ये चीज़ भी आपको होता है कि रिक्वायरमेंट क्या है आपकी, आपको पता चल गया कि मेरे 386 मार्क्स आए हैं, तो इसका मतलब ये है कि ये information data जो है वो प्रोसेस हो चुका है information में, ठीक है जी। अब रिक्वायरमेंट आपकी ये थी कि मैं मुझे मार्क्स पता चल जाए तो ये मेरी रिक्वायरमेंट यहाँ ख़त्म हो गई, यानी कि मेरा जो है वो information जो है वो कंप्लीट हो गई। अब information के बाद हम बात करते हैं knowledge की, तो knowledge जो है वो उसका रिजल्ट है, ठीक है जी। यानी कि जो रिजल्ट आया information से, मैंने जो रिजल्ट हासिल किया information से, मैंने जो पास एक्सपीरियंस लिया, ठीक है जी, जो एक्सपीरियंस मेरा कन्वर्ट हुआ वो बेसिकली मेरी knowledge है। यानी कि 386 नंबर मेरे क्यों आए, क्योंकि मैंने काम किया था, मैंने मेहनत की थी, मैंने हार्ड वर्क किया था, तभी मेरे जो है वो three eight six, अ, 386 जो है नंबर आए। तो जी ये एग्जांपल मैंने आपको बता दी data के बारे में, और data के बाद मैंने आपको बता दिया मार्क्स और फिर knowledge के बारे में। तो ये जी थी वीडियो, उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो हमारे चैनल Knowledge Topper को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए and don't forget to press the bell icon. Thank you very much. अल्लाह हाफिज़।